बिरादर, आइए शुरू करते हैं कल के एनालिसिस और जानते हैं कि कल बाजार कैसे रह सकते हैं, डेटा के बेस पे जो है क्या यहाँ पे निकल के आए हैं, FII हो, क्लाइंट हो, प्रो हो, उन्होंने किस साइड से पोजीशन बनाई है, सब कुछ करेंगे एनालाइज। सेशन को लास्ट तक देखना है, चार्ट के एनालिसिस करेंगे, पिन पॉइंट वाले लेवल भी देंगे और HDFC bank की भी बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे फोकस करेंगे समरी के ऊपर, और समरी पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे इंडेक्स फ्यूचर पे जो हमारे क्लाइंट हैं, जो बहुत ही ज्ञानी ट्रेडर होता है, वो यहाँ पे शॉर्ट करके काम किया। कॉल पे इन्होंने लॉन्ग किया है और पुट पे अच्छी खासी सेलिंग की है, दबा के सेलिंग हुई है। स्टॉक फीचर की बात करें तो इन्होंने यहाँ पे शॉर्ट सेल काम किया। सो बेसिकली ये लोग हेज के साथ बुलिश काम किए, या तो अपनी जो भी पोजीशंस थी शॉर्ट की उसको कवर किए हैं, ये आप कह सकते हैं। FII की बात करेंगे तो इंडेक्स फीचर पे शॉर्ट किया इन्होंने, यानी कि प्रॉफिट बुकिंग है। कॉल पे देखेंगे तो और लॉन्ग ऐड किया है, पुट में और लॉन्ग ऐड किया और स्टॉक फीचर में शॉर्ट सेल किया। प्रो की बात करते हैं, इंडेक्स फीचर पे लॉन्ग किया, कॉल पे सेलिंग की, प्रॉफिट बुकिंग की है और इंडेक्स पुट पे लॉन्ग किया, यहाँ पे भी प्रॉफिट बुकिंग आई है, स्टॉक फीचर पे लॉन्ग है। DI की बात करते हैं तो इंडेक्स फीचर पे लॉन्ग, कॉल पे कुछ नहीं, पुट पे शॉर्ट है और स्टॉक फीचर पे लॉन्ग है। तो ये जो भी आप डेटा देख रहे हो आज की समरी थी, यानी कि आज का लेखा जोखा, किस ट्रेडर ने कैसे काम किया। अब इस काम के बाद किसके पास कितना लॉन्ग एंड कितना शॉर्ट है अब उसकी बात करते हैं, यानी कि वो डेटा जो इनके बैग में पैक होके घर की तरफ गया, यानी कि मार्केट में पोजीशन ओपन है। और उसके बाद हम इसी डेटा को जो है एनालाइज करेंगे और बाद में निकालेंगे कि एम टू एम बेसिस पे किसके पास कितना शॉर्ट एंड लॉन्ग है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं इंडेक्स फ्यूचर की। क्लाइंट के पास 53,000 शॉर्ट सेल है, DI के पास 29,000 शॉर्ट सेल, FII के पास 79,000 लॉन्ग और प्रो के पास 3,000 लॉन्ग है। इंडेक्स कॉल की बात करते हैं तो क्लाइंट के पास 230 जो है शॉर्ट सेल है, DI के पास कुछ नहीं है, FII के पास फोर लाख नाइनटीन थाउजेंड का दोस्तों कॉल लॉन्ग है और प्रो के पास 189 का जो है यहाँ पे कॉल शॉर्ट है। इंडेक्स पुट की बात करते हैं तो क्लाइंट के पास 453 शॉर्ट सेल है पुट, DI के पास 76,000 लॉन्ग, FII के पास 527 यहाँ पे पुट लॉन्ग है और प्रो के पास 151 शॉर्ट सेल है। स्टॉक फीचर की बात करते हैं तो क्लाइंट के पास 14 लाख लॉन्ग है, DI के पास 20 लाख अगेन शॉर्ट, FII के पास 258 लॉन्ग और प्रो के पास 314 जो है यहाँ पे लॉन्ग है। तो डेटा के बेस पे तो यहाँ पे मुझे एक चीज़ दिखाई दे रही है कि प्रॉफिट बुकिंग आई है, बट इस प्रॉफिट बुकिंग के बाद जो पोजीशन चेंज हुई है, जो पोजीशन स्वाइप हुई है, उसके बाद किसके पास कितना लॉन्ग एंड शॉर्ट बचा हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और यही हमें जानने वाली बात है। तो आइए इसको जानते हैं। इस डेटा को जानने के लिए हमें डेटा को जो है फाइनल कंक्लूड करना पड़ेगा कि भाई किसके पास कितनी पोजीशन यहाँ पे मार्केट में ओपन है। तो सबसे पहले हमेशा की तरह हम लोग शुरुआत करेंगे अपने क्लाइंट से। तो क्लाइंट के पास 53,000 इंडेक्स फ्यूचर शॉर्ट सेल है और कॉल देखेंगे तो यहाँ पे इनके पास 230 जो है कॉल शॉर्ट है और पुट इनके पास कितना है, तो पुट इनके पास 453 जो है पुट शॉर्ट है। तो अब जो टोटल इनका एम टू एम हो जाता है 169, यानी कि 1,69,000 इनके पास अभी भी लॉन्ग पोजीशन ऑन है। अब बात करेंगे दोस्तों एफ ई आई की। एफ ई आई के पास 79,000 इंडेक्स फ्यूचर लॉन्ग है और कॉल जो है 419 जो है कॉल लॉन्ग है और पुट जो है इनके पास 527 जो है लॉन्ग है। तो अब इनका एम टू एम हो जाएगा 27,000 सेल। बहुत ही छोटी सी position M to M basis पे सेल, यानी कि ये पोजीशन बहुत स्मार्ट तरीके से बनाई है जिसको डिकोड करना थोड़ा सा मुश्किल है। सो बिल्कुल ही प्राइस एक्शन के साथ मैच करके ही काम करेंगे। पहले हम इस प्रो के डेटा को एनालाइज कर ले, फिर बात करते हैं आगे। तो प्रो के पास 3000 इंडेक्स फ्यूचर जो है लॉन्ग है और कॉल जो है इनके पास 189 जो है शॉर्ट है और पुट इनके पास शॉर्ट है 151। सो अब इनका एम टू एम हो जाएगा 35,000 सेल। क्या बात है, ये दोनों ट्रेडर आज इतनी छोटी मात्रा में पोजीशन वो भी सेल के लेके क्यों गए हैं? आखिर ऐसा क्या है? कुछ ऐसा चीज़ है जो आने वाला है डेटा के बेस पे, या कुछ ऐसी अनाउंसमेंट जिससे मार्केट हो सकता है कि दूर तक अवेयर ना हो, इनके पास इन्फॉर्मेशन हो, या कल ये लाइव में मार्केट को देख के पोजीशन बनाना चाहते हैं। क्वेश्चन बहुत सारे राइज हो रहे हैं और क्लाइंट के पास हमेशा की तरह 169 लॉन्ग है, जो भी आज की पोजीशन थी उन्होंने कुछ काटी है, जो भी इनके पास लॉन्ग पोजीशन बनी हुई थी ज़्यादा वाली उसमें से कुछ पोजीशन इन्होंने कम की है। तो सबसे बेहतरीन तरीका है कि हमारे पास लेवल की इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, क्योंकि गलती से अगर कभी डेटा का जो रिएक्शन है अपोजिट आता है तो उस कंडीशन में हमें लेवल सेव करते हैं। लेवल बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, लेवल के अकॉर्डिंग हम चलते हैं तो ट्रैप होने की संभावना बिल्कुल जो है कम हो जाती है। और ये जो भी डेटा चेंज हुआ है, प्रॉफिट बुकिंग हुई है कि क्या हुआ है, ये हम लोग अपने डिजिटल ऑप्शन चैनल पे भी चेक कर लेंगे। तो आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले कहना चाहूँगा टीजी पर नहीं है जरूर जुड़िएगा, at the rate Nifty I D है और ट्विटर हैंडल को भी जरूर फॉलो कीजिए इंपॉर्टेंट अपडेट के लिए। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे banknifty की, जहां पे रेजिस्टेंस 48,750 के आ रहे हैं, सपोर्ट 47,975 के हैं, 48,750 का रेजिस्टेंस है और 47,975 का दोस्तों सपोर्ट है। अब हम चलते हैं स्मॉल टाइम फ्रेम पे। मार्केट काफ़ी ही जो है कह सकते हैं कि कंसोलिडेशन के जोन में जो है अप्रोच कर रहा है, तो यहाँ से मेक एंड ब्रेक के जो है पॉसिबिलिटी आपको दिखाई देगी। hdfcbank के रिजल्ट ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि अच्छे आए हैं, तोड़फोड़ वाले कह सकते हैं। अब डिपेंड ये करता है कि शेयर जो है तोड़फोड़ परफॉर्मेंस देगा कि नहीं देगा। आप लोगों की राय क्या है, क्या 5% कल ऊपर जा सकता है, नहीं जा सकता है? अपने कमेंट जरूर दीजिएगा आज के सेशन में। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए ये जो मैंने रेड लाइन ड्रॉ करके रखी हुई थी और 48,320 जिसकी हमने बात की थी, ये एक हर्डल होगा। यहीं से मार्केट ने रिजेक्शन लिया और क्लोजिंग जो है 48,000 लो लगाने के बाद यहाँ पे कंसोलिडेट होके हो गई।
तो अब अगर रिजल्ट अच्छा H D F C bank perform करेगा तो ये पॉसिबल है कि फोर्टी एट फोर हंड्रेड के आसपास से शुरुआत कर सकता है। फोर हंड्रेड से शुरुआत करने के बाद अगर इसने इस लेवल को थाम लिया अपने हाथों में और होल्ड कर लिया तो आपको और यहाँ पे फ्रेश जो है मूव दिखाई देगी। अदरवाइज विदाउट गैप अप, ये गैप अप के साथ फोर्टी एट फोर हंड्रेड से लेके फाइव हंड्रेड के हिट होने की संभावना तो क्लियरली दिख रही है। इन केस अगर मार्केट रिजल्ट को अच्छे से नहीं लिया, H D F C bank के रिजल्ट पे निगेटिव रिएक्शन दिया या फ्लैट दे दिया, तो उस कंडीशन में banknifty में थोड़ी सी निराशा दिख सकती है और everything will be clear below forty eight thousand. So forty eight thousand के नीचे ही आपकी कंफर्मेशन आती है सेल की। जब तक फोर्टी एट थाउजेंड होल्ड है तब तक आपको सेल के लिए नहीं सोचना है, तब तक आपको वेट एंड वॉच करना है कि मार्केट यहाँ पे क्या रिएक्शन दे रहा है, क्योंकि सेल के लिए प्रॉफिट बुकिंग के लिए जो आज का ही लेवल था वो था, वो निकल गया, वो भी सिक्योर नहीं था। स्पेशली banknifty में, निफ्टी के केस में तो था भी, क्योंकि हम लोगों ने कल ट्वेंटी टू वन ट्वेंटी का जो है एक इमीडिएट रेजिस्टेंस दिया था। यहाँ से मार्केट जो है थोड़ा सा लो जा सकता था, शांत हो सकता था और वही हुआ। लेकिन banknifty के केस में नहीं, क्योंकि banknifty ने अभी जस्ट कह सकते हैं कि ड्राइवर सीट को संभाल रखा है, तो यहाँ पे सेल के लिए अभी नहीं सोचेंगे। हाँ, अगर कल फोर्टी एट थाउजेंड के नीचे डिसिसिवली होल्ड करता है पाँच दस मिनट, तो वहाँ पे फिर प्लानिंग कर सकते हैं। और किसी भी गैप अप की सिचुएशन में तो चांसेस कम रहेंगे, क्योंकि उसको एक्स्ट्रा ट्रिगर मिलेगा, इसकी एक्सपायरी है तो वहाँ पे इमीडिएटली मूव मिल सकती है। अब बात करेंगे दोस्तों निफ्टी की, तो निफ्टी के बेस पे देखिए जो रेजिस्टेंस है ट्वेंटी टू थ्री ट्वेंटी का है, अब सपोर्ट twenty one eight nine five का है। बाईस हज़ार के ऊपर जब तक है तब तक निफ्टी में कोई दिक्कत नहीं है। ऑल आई यानी कि ऑल सपोर्ट जो कि शिफ्ट हुए हैं वो ट्वेंटी टू थाउजेंड के ऊपर ही हैं और आपने उस लेवल को संभाल लिया है क्लोजिंग बेसिस पे। तो कल जैसे ही शुरुआत आपकी होगी और ये ट्वेंटी टू फोर्टी फाइव का लेवल अगर ब्रेक करता है तो इसमें भी बायस पॉजिटिव हो जाएंगे और उस कंडीशन में आपको बाई करके चलना है। जिसके बाद फर्स्ट टारगेट अगेन वही वन ट्वेंटी के होंगे। सेकंड जो मूव आएगी वन ट्वेंटी के ऊपर या तो कंसोलिडेट करके तगड़ी कैंडल एक बने और उसको होल्ड आउट करे तो ट्वेंटी टू वन ट्वेंटी के ऊपर निकलने के बाद फ्रेश मोमेंटम निफ्टी में आता हुआ दिखाई देगा। जैसे मैंने आज ट्वेंटी टू वन ट्वेंटी का रेजिस्टेंस दिया था, आपने देखा यहाँ से सौ से एक सौ बीस पॉइंट की गिरावट आई, जिसके ऊपर सब लोग शांत बैठे हुए थे, सारा सारे जो कह सकते हैं कि बाबा वहाँ पे गायब थे क्योंकि उनको दिखाई नहीं दे रहा था। उसी तरीके से नेक्स्ट जो लेवल है वो ट्वेंटी टू थ्री ट्वेंटी का है, लेकिन सेलिंग के लिए कल अप्रोच नहीं करेंगे। अगर ये लेवल आता भी है तो कल अवॉइड कीजिए, कल सिर्फ देखिए यहाँ पे अपने लॉन्ग्स को एग्जिट कीजिए, देखिए, और उसको नेक्स्ट डे सेल के लिए यानी कि जिस दिन इसकी एक्सपायरी होगी उस दिन इसको सेल के लिए देखेंगे। और अगर कल भी ये लेवल नहीं मीट हुआ तो अगले दिन फिर इस लेवल के आप क्लोज में जाके बंद होंगे। उस समय आपको वेट करना है कि कैसे थ्री हंड्रेड थ्री ट्वेंटी लगे, और अगर ये लेवल ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड वाला होल्ड आउट नहीं करता है तो यहाँ पे एक प्रॉफिट बुकिंग अच्छी वाली देखने को मिल सकती है और उस कंडीशन में वहाँ पे वो सेल बनता है जो कि एक्सपायरी के दिन इसका जो टाइम है, जो डेट है वो मुकम्मल हो सकता है, तो वहाँ पे हम अपनी नज़र गड़ाए रखेंगे और वहाँ पे हम फोकस करके चलेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों फाइनेंस निफ्टी की, जिसकी आज ऑलमोस्ट म्यूटेड जो है एक्सपायरी देखी गई, बहुत ही छोटे से रेंज में, जिसके लिए जानी नहीं जाती है। रेजिस्टेंस है 21,620, सपोर्ट है 21,395, 21,620 का रेजिस्टेंस और 21,395 का सपोर्ट है। जो भी आपने देखा कल हमने बताया था, कल के ऑलमोस्ट बहुत दिनों से कवर कर रहे हैं कि ये बॉक्स इसके लिए निकलना बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज़ आपको बॉक्स के इस छोर पे और इस छोर पे, दो छोरों पे रेडी रहना है, अदरवाइज़ बीच के छोटे लेवल को प्ले करना है। एग्जैक्टली वही 520 वाला लेवल जिसके ऊपर हम लोगों ने कल डिस्कशन किया था, वहीं से जो है रिजेक्शन आते हुए दिखाई दिया। तो कल ये उड़ेगा भी तो इसी लेवल के ऊपर, यानी कि कल अगर इस लेवल के ऊपर सस्टेन होना शुरू हुआ तो आपके लिए बाई पिक्चर ओपन होगी। और अगर फ्लैट खुलकर इस लेवल को तोड़ता है और 21,375 के नीचे फिसलने लगता है तो सबसे अच्छी जो गिरावट दिखाई देगी वो फाइनेंस निफ्टी में ही गिरावट दिखाई देगी, जिसकी संभावना सिर्फ और सिर्फ 10% की है। क्योंकि किसी भी एंगल से अगर HDFC bank perform करेगा तो फाइनेंस निफ्टी कभी नहीं गिरेगा। भले ही बजाज ट्विंस गिरे क्योंकि वहाँ पे करेक्शन है, कुछ नेगेटिव न्यूज़ है, एम्बिगुटी है, क्लैरिटी नहीं है, लेकिन फिर भी नेगेटिव न्यूज़ चल रही है। अगर इन केस वो गिरता भी है तो इसको HDFC bank का अगर सपोर्ट मिलेगा तो वो इसको पूरी तरीके से थाम लेगा, कंट्रोल कर लेगा और वो उसको लिफ्ट किए रहेगा। उस कंडीशन में आपको बाय एंड डिप करके ही प्रॉफिट होगा। अगर इसने सपोर्ट नहीं दिया तो डेफिनेटली जो पहला जो सेल सेटअप रेडी है बहुत अच्छे से, वो आपका फिन निफ्टी में है। तो सेल के लिए अगर प्रेफर करना है तो first fin Nifty, second Nifty और लॉन्ग के लिए first bank Nifty, then Nifty and then finance Nifty. ये जो है आपका सीक्वेंस होगा। सो यहाँ पे आपको सेलेक्टिव होना पड़ेगा, चूजी होना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं स्टॉक सिलेक्शन की। तो आज के लिए हमने एक स्टॉक दिया था जो कि था नेशनल एल्युमिनियम, परफॉर्म किया, अच्छा मूव दिया। आप देख सकते हैं कि इसने रिसेंट के हाई को भी ब्रेक किया। इस लेवल के ऊपर बाई था 130 से 36 से 143 तक के जो है मूव दिखाई दिए। अब हम बात करेंगे कल के स्टॉक्स की। तो कल के लिए दो स्टॉक है, वो है एक HDFC bank जिसने लिया है, अच्छी बात है, जिसने नहीं लिया है वो कल इसको रडार पे लेके चल सकता है, और दूसरा है एल एन टी टेक्नोलॉजी। इसके भी रिजल्ट ठीक ठाक आए हैं, तो अगर कल ये होल्ड आउट करेगा तो इसमें भी आपको मूव अच्छी दिखाई दे सकती है। इसके अलावा कोई स्टॉक्स मैंने नहीं लिए हैं फ्रेश के लिए, जो भी देंगे वो कल लाइव में देंगे। एंड अगेन जो भी OMC कंपनी है आप उसके ऊपर नज़र बना कर रखिए। जैसे हिंदुस्तान पेट्रोलियम आज हमने दिया था तो उसमें अनफॉर्चुनेटली एसएल भी हुआ, एक पॉइंट का एसएल था, बहुत बड़ा एसएल इसीलिए नहीं दिया था। लेकिन जो स्टूडेंट है उन्होंने लॉस मेकिंग ट्रेड में भी प्रॉफिट किया क्योंकि उनको पता था कि क्या करना है, बिकॉज इसने एक शार्प मूव दिया था, जस्ट कह सकते हैं कि किलिंग ऑफ एसएल ही था, अदरवाइज सिचुएशन किसी भी एंगल से नहीं थी कि ये गिरने वाला है। और तो ये दोनों एमसी के स्टॉक हैं जो कि फर्स्ट प्रायोरिटी मैंने ONGC पहले ही बताया हुआ है, सेकंड पे हिंदुस्तान पेट्रोलियम है और BPCL को भी नज़र पे लेके चलिए। इनमें मूव थोड़ा सा अल्टरनेट करके आती रहेगी, एक रुकावट एक मूव, एक रुकावट एक मूव, इस तरीके से आएगी। अब चलते हैं डिजिटल ऑप्शन चैनल पे। तो सबसे पहले हम देखते हैं जो डेटा है वो banknifty का। तो आईटीएम पे देखेंगे तो कुछ स्ट्राइक पे जो आपको कॉल की शॉर्ट कवरिंग दिखाई देगी। लॉन्ग्स भी कुछ सेफ्टी के लिए कवर हुए हैं। ज़्यादा जो पोजीशन वो आज निकल के आई है कि लोगों ने सेफ्टी पर्पज, चूँकि HDFC bank का रिजल्ट हैवी वेट है, तो उन्होंने कॉल्स का जो भी लॉन्ग था पोजीशन वो कवर कर लिया और यहाँ पे पुट राइटिंग दिखाई दे रही है। ये आपको डेटा यहाँ पे क्लियरली जो है दिख रहा होगा डिजिटली, इतना उम्मीद कर सकता हूँ। और अपने कमेंट दिया कीजिए दोस्तों, कमेंट देते हैं तो थोड़ी सी बॉन्डिंग लगती है और ऐसा लगता है कि यस आप लोगों को जो है बेनिफिट हो रहा है सेशन से। सो कभी कभी अपने कमेंट भी दिया कीजिए आप लोग। I know कि बहुत ज़्यादा ठंडी है, अगर दिक्कत ना हो तो अपने कुछ वर्ड जो है दे सकते हैं, अदरवाइज फिर बाद में दीजिएगा जब यहाँ पे विंटर जो ओवर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखेंगे तो नियर आईटीएम पे भी कॉल की राइटिंग है और ओटीएम पे तो दबा के राइटिंग है। पुट में देखेंगे तो दोस्तों बाइंग भी हुई है banknifty में, तो आखिर ऐसा क्या हुआ, किसने बाइंग किया? हालांकि एम टू एम बेसिस पे तो पोजीशन है जो जा रही है, बहुत छोटी सी शॉर्ट की पोजीशन है, लेकिन जो भी कल पुट शॉर्ट हुए थे वो आज बाई हो गए, एक्स्ट्रा भी बाई गए हैं। तो ऐसा तो नहीं कि HDFC bank का जो रिजल्ट आया हुआ है वो धोखा देने वाला है, क्योंकि साइन तो नहीं है, क्योंकि हो सकता है कि मार्केट ने एक्सपेक्ट किया हो कि रिजल्ट ख़राब आएगा या ऐसा वैसा आएगा और रिजल्ट तो परफॉर्म कर गया, क्योंकि रिजल्ट ने तो अच्छा दे दिया। और यहाँ पे हम कह सकते हैं कि रिजल्ट के तौर पे देखेंगे तो एटलीस्ट वहाँ पे कोई निराशा नहीं देखनी चाहिए, कम से कम इतना तो है कि कोई निराशा नहीं होनी चाहिए, भले ही मूव छोटी आए, इतना छोटी हमें अभी तक के लिए दिख रही है। रेस्ट जो भी होगा कल हम लोग लाइव में देखेंगे। टोटल बेस पे देखेंगे तो 35 लाख का जो है कॉल का वाई है और 32 लाख का जो है पुट का वाई है। तो वाई बेसिस पे कॉल के जो सेलर हैं वो थोड़े से यहाँ पे ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। सो एक चीज़ तो दोस्तों यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि जैसे ही कल banknifty 48,320 को क्रॉस करेगा, गैप अप करके खुले या कैसे भी खुले, या 300 को होल्ड करना शुरू किया तो एक शॉर्ट कवरिंग जरूर बननी चाहिए, ये वहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो। 320 के ऊपर तो 48,500 बहुत जल्द आ जाएगा, 500 के ब्रेक होते ही 100 पॉइंट का और हर्डल है और 620 के ऊपर banknifty पूरे दिन स्ट्रांग रहेगी। अब बात करते हैं दोस्तों निफ्टी की। तो निफ्टी पे देखिए, आईटीएम पे देखेंगे तो बहुत ज़्यादा शॉर्ट कवरिंग हुई है और कुछ कॉल लॉन्ग भी कवर हुए हैं और ज़्यादा कोई यहाँ पे कह सकते हैं कि बिल्डअप जो दिखाई नहीं दे रहा है। बाकी पुट साइड में देखेंगे तो रैंडम है, लॉन्ग कवर हुए हैं, राइटिंग हुई है, ये हमें निफ्टी में दिखाई दे रहा है। और अगर हम थोड़ा सा क्लोज में आते हैं तो यहाँ पे यही दिखाई दे रहा है कि जो भी लॉन्ग्स थे वो कवर होते हुए नजर आए, ज़्यादा स्ट्राइक पे लॉन्ग कवर हुआ है और यहाँ पे भी जो पुट के लॉन्ग थे कवर हुए हैं, राइटिंग थोड़ी हुई है, हो सकता है कि एक्सपायरी को ध्यान में रखते हुए की गई हो। अब यहाँ पे देखिए तो राइटिंग हुई है, कॉल की राइटिंग दबा के, और पुट में बाइंग भी दिख रही है, कुछ पुट में बाई भी गए हैं। ये पुट बाई करने वाला कौन है ये आपने अभी देख ही लिया है। अब हम आते हैं नीचे के साइड में, तो आपको टोटल वाई दिखाई देगा 22 लाख के करीब में कॉल साइड में, और 2466 के करीब में पुट साइड में। तो अभी भी पुट का हुआ है निफ्टी में एटलीस्ट ज़्यादा बना हुआ है आज। ये जितने भी लोगों ने पुट बाइंग जो है की है, ये कौन है, ये आपने डेटा में भी देखा है, यहाँ पे आप इसको मिला के एनालाइज कर सकते हैं। लेकिन जो मूव आएगी वो क्लियरली आएगी शॉर्ट कवरिंग के बाद और या तो फॉलो अप ट्रेड के बाद। तो चूंकि डेटा आपने देखा कि काफ़ी नैरो है, बहुत ही छोटी सी पोजीशन आज एफ एंड ओ बेसिस पे जो है आ रही है। एम टू एम बेसिस पे हमारे जो भी बड़े ट्रेडर हैं उनकी पोजीशन क्लियर नहीं है, बहुत छोटी सी पोजीशन है, कंप्लीट पोजीशन को हैच कर दिया है। तो कल का लाइव का जो प्राइस एक्शन है बहुत इंपॉर्टेंट होगा और उसी के अकॉर्डिंग हमें फ्रेश ट्रेड मिलेगा। बाकी कोई डाउट होगा दोस्तों तो अपने कमेंट नीचे दीजिएगा, आपको आंसर मिलेगा। इस उम्मीद के साथ दोस्तों कि ये सेशन आपको कल के सेशन में हेल्प करेगा। विदा लेते हैं आज के वीडियो के साथ। Thank you so much for watching. मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट सेशन में।